Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Episode के स्टार्टिंग में हम जिन को घर में देखते हैं, जहां वो उस सीन को याद कर रहा था जब पार्क में उसके तरफ एक डॉग आ रहा था। तब हेना को उससे अपना और जिन का सर ढक लेती है और उससे कहती है, सोचो कि ये हमारा घर है जो सबसे सेफ है। उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है, जहां जीन हेना के लिए मैसेज टाइप करता है कि आज के लिए thank you, लेकिन वो सेंड नहीं करता है। उसके बाद हम यूना और टाइक को देखते हैं, वहीं हेना भी होती है जो डॉग बन चुकी होती है। वहीं हेना को बोग्योम का मैसेज आता है जो यूना मैसेज देखने लगती है। तब हेना उसके ऊपर भौंकने लगती है नहीं देखने के लिए, लेकिन यूना देखकर उससे कहती है, बोग्योम ने तुम्हें डॉग की फ़ोटो भेजी है। वहीं टाइक फ़ोटो देखकर कहता है, ये डॉग बिल्कुल तुम्हारे जैसा है। तब यूना हेना से कहती है, क्या उसे तुम डॉग बन सकती हो, ये बात पता तो नहीं चल गया है। तब हेना जाकर एक बटन क्लिक करती है और कहती है, नहीं पता चला है। वहीं यूना नहीं मान रही होती है, जिससे उन दोनों में बातों से फाइट होने लगता है। तभी ताइक कहता है, बोग्यम ने और भी मैसेज सेंड किया है, मिस हैना ये डॉग बिल्कुल आपकी तरह क्यूट है। उसके बाद हम स्कूल का सीन देखते हैं, जहां हम वाइस प्रिंसिपल और बोग्यम को देखते हैं। वहीं गेट के बाहर एक पोस्टर लगाया जा रहा था जो जीन लगा रहा था। वहीं वाइस प्रिंसिपल कहते हैं, एजुकेशन ऑफिस ने हमारे स्कूल को वॉयलेंस फ्री स्कूल चूज़ किया है क्योंकि हमने वॉयलेंस फ्री वीडियो कॉन्टेस्ट जीत लिया है। उसके बाद वाइस प्रिंसिपल वहां से चले जाते हैं। तब जीन और बोग्यम एक दूसरे से बात करने लगते हैं। तभी उन्हें हेना देखती है, जिससे बोग्यम हेना को बुलाने लगता है, लेकिन हेना उन दोनों को साथ में देखकर उन्हें इग्नोर करके वहां से चली जाती है। तब बोग्यम जिन से कहता है, मिस हेना को क्या हुआ, शायद ये तुम्हारे वजह से हो रहा है। तब जिन कहता है, मेरे वजह से कैसे हो सकता है। तब बोग्यम कहता है, मुझे लगता है तुम दोनों के बीच में कुछ चल रहा है। तब जिन कहता है, हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं चल रहा है। उसके बाद हम कुछ स्टूडेंट्स को देखते हैं। तभी एक टीचर एक लड़के को बुलाते हैं जिसका नाम जेही है। वहीं सभी को लग रहा था कि टीचर उसे डांटेंगे, लेकिन टीचर तो उसे उसके साथ फ़ोटो क्लिक करने के लिए बुलाया था क्योंकि वो एक्ट्रेस थी और उसका वॉयलेंस फ्री वीडियो वायरल हो गया था। उसके बाद हम हेना को देखते हैं, जहां हेना भी उनसे बात करती है और कहती है, तुम्हारा वीडियो बहुत अच्छा था, मुझे पता था तुम लोग जीतोगे, मैंने तुम्हारा चैनल भी सब्सक्राइब किया है, तुम लोग नेक्स्ट क्या अपलोड करोगे। तब वो लोग उसे बताते हैं कि वो लोग क्या अपलोड करेंगे और वो उनसे पूछती है, क्या आपको पता है मिस्टर जीन और बोग्यम कहाँ है। तब हेना उन्हें बताती है कि वो लोग कहाँ हैं।
उसके बाद वो लोग जीन और बोग्यम के पास जाते हैं और जेही उन दोनों से कहती है, हम लोग यूट्यूब वीडियो शूट कर रहे हैं, क्या आप दोनों हमारे वीडियो में आओगे? वहीं बोग्यम तो मान जाता है, लेकिन जीन पहले मना करता है। वहीं जीन एक लड़की को नोटिस करता है जो बहुत शांत खड़ी होती है। वहीं सभी लोग जीन को रिक्वेस्ट कर रहे थे, जिससे जीन भी मान जाता है। उसके बाद हम हेना, यूना और टाइक को देखते हैं। वहीं हेना जेही का वीडियो देख रही होती है, जिसमें जीन ने हेना और योंगशे में से योंगशे को चूज किया था, जो देखकर हेना को गुस्सा आता है और वो गुस्से में चिकन खाने लगती है। उसके बाद हम यूल को देखते हैं। वहीं उसके बाद जीन आता है और वो वही शांत वाली लड़की के बारे में पूछता है जिसका नाम जिनवोन है। तब यूल मना करता है और कहता है, मैं उसे अच्छे से नहीं जानता हूँ। वहीं यूल जीन से पूछता है, आपने हेना के जगह यूनशाई को क्यों चूज़ किया? ये देखकर जीन भी शॉक होता है। उसके बाद हम स्कूल में हेना और जीन को देखते हैं, जहां वो दोनों नोटिस बोर्ड में नोटिस लगा रहे होते हैं। वहीं यूनशाई भी वहां से जाती है, जिससे सभी लोग उसे जीतने के लिए कांग्रेस कह रहे होते हैं, जो देखकर हेना जेलस होने लगती है। वहीं जीन हेना से कहता है, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। तब हेना कहती है, तुम यूनसाई की हेल्प करो, वैसे भी वो तुम्हारी आइडल टाइप है। वहीं जीन हेना को जेलस देखकर स्माइल कर रहा होता है। उसके बाद जिन क्लास के लिए जा रहा था, तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है। वहीं हम जेही और उसके फ्रेंड्स को देखते हैं। वो लोग जियोन का बुली कर रहे थे और जेही उसका वीडियो बना रही थी। वहीं जीन आवाज़ सुनकर उस रूम के अंदर जाता है और वो पूछता है, तुम लोग ये क्या कर रहे हो? तब जेही बहाना बनाने लगती है कि हम लोग वीडियो के लिए रिहर्सल कर रहे हैं। तब जीन जियोन के पास जाकर पूछता है, क्या सच में ये एक्टिंग की रिहर्सल है? तब जियोन झूठ कहती है, लेकिन जीन को पता चल गया था कि वो लोग झूठ कह रहे हैं। उसके बाद जिन यूनशे के पास जाता है और उससे कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करना है, चलो मेरे साथ। तब वो दोनों बाहर जाते हैं। वहीं उन दोनों को एक साथ जाते हुए हेना भी देख रही होती है और वो जेलस होती है। उसके बाद हम जीन और यूनसाई को देखते हैं, जहां जीन उससे बताता है, तुम्हारे क्लब में कुछ बच्चे हैं जो ये सब कर रहे हैं। तब यूनसाई कहती है, मेरे क्लब के सभी स्टूडेंट अच्छे हैं, वो लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं। तब जीन कहता है, तब भी तुम एक बार बात करके देखो। तब यूनसाई ओके कहती है और वो उनसे बात करने जाती है। उसके बाद वो जिन के पास आती है और उससे कहती है, मैंने उनसे बात की, उन्होंने सच में वीडियो की रिहर्सल कर रहे थे।
तब जिन पूछता है, क्या तुमने जेही के मोबाइल में वीडियो चेक किया? तब यूनशाई मना करती है। तो जिन कहता है, मैं खुद उससे बात करता हूँ, और वो जाने लगता है। तभी वहाँ वाइस प्रिंसिपल आते हैं और वो जिन को रोककर कहते हैं, मैंने तुम दोनों की बात सुन ली, अगर तुम इस बात की श्योर नहीं हो तो तुम उससे बात करने क्यों जा रहे हो? वो स्टूडेंट यूनशाई के क्लब में है, उसने ऑलरेडी देख लिया है, तुम क्यों देखने जा रहे हो? तब जिन कहता है, क्या ये मैटर में भी डिवीजन मैटर करता है? और वो वहाँ से चला जाता है। उसके बाद बोग्यम जिन के पास जाता है जो अकेले बैठा हुआ था। वहीं बोग्यम उससे पूछता है, तुमने पहले वैसा क्यों किया? तब जिन कहता है, मेरे बात से कोई एग्री नहीं कर रहा है। तब बोग्यम कहता है, कोई सबूत होने से सब लोग तुम पर विश्वास करेंगे। तो जिन कहता है, अगर कुछ बुरा हो गया तो? तब बोग्यम कहता है, तुम बहुत सैड दिख रहे हो, क्या तुम्हारा कोई पर्सनल फीलिंग इसके साथ इन्वॉल्व है? जिसमें जिन मना करता है। उसके बाद हम जी ऑन को पीटी सर के साथ देखते हैं, जहां वो उनसे जिम रूम का चाबी लेती है जो हेना देख लेती है। तब हेना जाके पीटी सर से पूछती है, आपने उसे चाबी क्यों दिया? तो पीटी सर कहते हैं, वो जिम रूम का सामान ऑर्गेनाइज करने चाहती है इसलिए। तो हेना पूछती है, क्या आपने उसे ये काम दिया है? तो पीटी सर कहते हैं, नहीं, उसने खुद मांगा है। उसके बाद हेना बाहर जाती है। वहीं जेही और उसके फ्रेंड जियोन का वेट कर रहे थे। तो हेना उनसे पूछती है, तुम लोग अभी तक क्यों नहीं गए घर? तब जेही झूठ कहती है कि उसके डैड अभी तक नहीं आए हैं। तब हेना वहाँ से जाने लगती है, लेकिन हेना को उन पर शक हो गया होता है। उसके बाद हेना जिन को कॉल करके सब बता देती है। उसके बाद हम जेही और उसके फ्रेंड्स को देखते हैं, जहां वो लोग जियोन को ढूंढ रहे होते हैं स्कूल में। वहीं जियोन जिम रूम में होती है और वो बहुत रो रही होती है। तभी जीन और हेना उसके पास आते हैं। उसके बाद हम उन तीनों को बाहर देखते हैं, जहां जियोन उन दोनों को सब कुछ बता देती है और वो कहती है, एक वीडियो में कमेंट आया था कि मेरी एक्टिंग जेही की एक्टिंग से अच्छी है, तब से वो लोग मुझे बुली करना स्टार्ट कर दिया और उसने मेरा कुछ वीडियो भी बनाया है और मुझे कहा है कि अगर हम पकड़े गए तो मुझे कहना है कि हम लोग वीडियो वॉयलेंस को रोकने के लिए बना रहे थे, अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो वो लोग मेरा वीडियो वायरल कर देंगे। तो जीन और हेना उससे कहते हैं, तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारे साथ हैं। उसके बाद नेक्स्ट डे हम सभी टीचर को मीटिंग में देखते हैं, जहां वो लोग जेही के बनाए हुए वीडियो को देख रहे थे, जहां जियोन को बुली किया जा रहा था और जेही आकर उसे बचाती है और वीडियो को देखकर वाइस प्रिंसिपल कहते हैं, इस वीडियो को देखकर तो नहीं लग रहा है कि उन लोगों ने जियोन के साथ बुली किया है, शायद उसने झूठ कहा होगा।
तब हेना कहती है ये झूठ नहीं है, हमें रियल वीडियो को देखना चाहिए जो जेही के मोबाइल में है। लेकिन वाइस प्रिंसिपल इसके लिए मना करते हैं और वो कहते हैं हमें उन दोनों में से एक को क्लब से निकालकर उन दोनों को सेपरेट कर देना चाहिए। तब जीन इसके लिए मना करता है और कहता है इससे कुछ ठीक नहीं होगा। तब वाइस प्रिंसिपल कहते हैं अभी हमारा स्कूल वायलेंस फ्री के लिए सिलेक्ट हुआ है। तब जीन कहता है आप रियल में क्या प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, सच में बुली फ्री होने वाला या बुली होने के बाद भी उसे अनदेखा करने वाला। और जीन वहाँ से जाने लगता है और वो रुककर वाइस प्रिंसिपल से कहता है उसका इमोशनल दुख का क्या, और जीन वहाँ से चला जाता है। उसके बाद हम जीन को बाहर देखते हैं जहाँ वो बैठकर रो रहा था। तभी हेना उसके पास आकर उसके साथ बैठती है। वहीं जीन हेना से कहता है मैंने जब जीओन को देखा तब मुझे अपना याद आ गया था जब मैं यंग था, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। उसके बाद हमें एक फ्लैशबैक सीन दिखाया जाता है जहाँ जब जीन हाई स्कूल में होता है, वहीं जब वो स्कूल से यूल को लेने जा रहा था तभी उसे कुछ लड़के रोकते हैं और उसे डॉग के नाम से मजाक बनाने लगते हैं। तब जीन कहता है मेरे डॉग से डरने के बाद से तुम्हें क्या मतलब है। तब उन लड़कों में से जो गैंग लीडर होता है वो जीन को साइड में लेकर जाकर बहुत मारता है। उसके बाद जीन यूल को स्कूल से लेने जाता है। वहीं यूल जीन से कहता है मुझे आप बैग में उठाओ। तब जीन नीचे बैठकर कहता है मैं आज तुम्हें नहीं उठा पाऊंगा और मुझे माफ़ कर देना, और वो रोने लगता है। तब यूल उसे शांत करता है। उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहां जीन उससे कहता है जो लोग कहते हैं कि वो लोग ठीक है, वो लोग कभी कभी रियल में ठीक नहीं होते हैं। तब हीना कहती है जब तुम्हें रोने का मन करता है तब थोड़ा रो लेना चाहिए, और वो वहाँ से जाने लगती है। तब जीन उसका हाथ पकड़ के उसे रोकता है और कहता है क्या तुम थोड़े समय के लिए मेरे साथ रह सकती हो, और जीन हेना को हक करके रोने लगता है। उसके बाद हम रात को हेना को देखते हैं जहां वो जेही को देखकर यूना को कॉल करके कहती है हम 5 मिनट में ऑपरेशन स्टार्ट करेंगे। उसके बाद हम जेही को देखते हैं वो एक जगह में बैठी हुई थी। वहीं हेना जो डॉग बन चुकी होती है वो जल्दी जाकर जेही का मोबाइल लेकर वहां से भाग जाती है। वहीं जेही उसे नहीं पकड़ पाती है। इसके बाद नेक्स्ट डे हेना जाकर जेही का जीओन को बुली करने वाला प्रूफ वाइस प्रिंसिपल को दे देती है। उसके बाद स्कूल में एंटी बुली कम्युनिटी आते हैं। उसके बाद हम जेही को देखते हैं उसे उसकी मॉम का कॉल आता है और वो उसे इसके बारे में पूछती है।
वहीं जेही अपने फ्रेंड के साथ होती है और वो कहती है अब मैं क्या करूँ। तभी उसे एक आइडिया आता है और वो अपने फ्रेंड्स को प्लान बताने लगती है, जो हेना रूम के बाहर से सुन लेती है। उसके बाद हम हेना को देखते हैं, वो एक टोपी में फैन और कैमरा लगाती है। वहीं हम जीन को देखते हैं, उसे जेही का कॉल आता है और वो उसे मिलने बुलाती है। वहीं जीन मिलने से मना करता है, तब जेही जैसे तैसे उसे मना लेती है। उसके बाद हम जेही के फ्रेंड्स को देखते हैं। वहीं हेना भी वहाँ होती है जो डॉग बन चुकी होती है और वो एक बॉक्स में छुपकर उनके पास जाती है और उनकी बातें सुनती है। वहीं हम जेही को देखते हैं, वो अपने फ्रेंड्स से एक कॉल में कहती है तुम लोगों को वीडियो बनाना होगा। यहाँ जेही जीन पर सेक्सुअल हैरेसमेंट का वीडियो बनाने वाली थी। उसके बाद हम हेना को यूना और टाइक के साथ देखते हैं, जहां यूना वो वीडियो देखती है और वो हेना के मोबाइल से जिन को कॉल करने लगती है, लेकिन जीन कॉल रिसीव नहीं करता है। तब यूना यूल को कॉल करती है, तब यूल जीन के रूम में जाता है, लेकिन जीन वहाँ नहीं होता है। तब यूल भी जाकर यूना के गाड़ी में बैठ जाता है, जहाँ यूना उसे भी वीडियो दिखाती है। उसके बाद हम जेही और उसके फ्रेंड्स को देखते हैं, वो लोग जीन का वेट कर रहे थे। तभी जीन वहाँ आता है, उसे आते हुए देखकर उसके फ्रेंड्स छुप जाते हैं। वहीं हेना और बाकी लोग जीन की गाड़ी को देख लेते हैं। वहीं हेना जीन को सुनते हुए उसे ढूंढने लगती है। वहीं हम जीन और जेही को देखते हैं। वहीं जेही जीन के क्लोज जाती है। वहीं हेना जेही के फ्रेंड को वीडियो बनाते हुए देख लेती है और वो उन पर भौंकने लगती है। तब जेही उनसे डॉग को पकड़ने कहती है, तब वो सभी हेना के पीछे भागने लगते हैं। तभी यूल उनके सामने आ जाता है। वहीं जीन भी वहां आकर यूल से पूछता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो यूल कहता है मैं यहाँ आपकी मदद करने आया हूँ। वहीं हम जेही को देखते हैं, वो अपने आप को बचाने के लिए भाग रही होती है। वहीं वो भागती हुई एक सुनसान घर के पास जाती है। तभी बोग्यम उस घर के ऊपर से नीचे कूदता है और वो कहता है तुम जीन के साथ ऐसा करने वाली थी, अभी मुझे तुम्हारे साथ क्या करना चाहिए। और वो एक डंडा उठाता है और वो उसके क्लोज जाते हुए कहता है क्या मुझे तुम्हें मारना चाहिए, लेकिन टीचर स्टूडेंट को नहीं मार सकते हैं, लेकिन मुझे तुम्हें मारना चाहिए। और वो उसकी तरफ डंडा को फेंकता है, लेकिन जेही को चोट नहीं लगता है। वहीं बोग्यम जेही के पास जाकर उससे पूछता है तुम्हें कैसा फील हुआ। तब जेही वहां से भागने लगती है। तभी बोग्यम अचानक से उसके सामने आ जाता है। उसके बाद फिर से जेही भागने लगती है। उसके बाद हम जीन और यूल को देखते हैं, जहां जीन उससे पूछता है तुम्हें कैसे पता चला। तब यूल एक कहानी बनाता है उसके फ्रेंड के नाम पर।
उसके बाद हम नेक्स्ट डे देखते हैं जहां स्कूल से पोस्टर को हटा दिया जाता है, साथ ही उस पुलिस को पनिशमेंट भी मिलता है। उसके बाद हम जीन और हेना को देखते हैं जहां जियोन उनसे मिलकर उसकी हेल्प करने के लिए thank you कहती है। वहीं जियोन को उसके फ्रेंड्स वीडियो शूट करने के लिए बुला रहे होते हैं। तब हेना उससे पूछती है तुम कौन सा वीडियो बना रहे हो? तो जियोन कहती है वही आइडल टाइप वाला। तो हेना कहती है क्या मैं भी बना सकती हूँ? तब जियोन कहती है हम जल्दी आपके साथ भी बनाएंगे। उसके बाद जीन और हेना जा रहे होते हैं जहां जीन हेना से कहता है उस दिन मैंने यूनशाई को शूट नहीं किया था, वोग्यम ने पहले ही तुम्हें सूच कर लिया था, इसलिए मेरे पास ऑप्शन नहीं रहा और मैंने उनसे कह दिया था वो लोग क्या सोच करना चाहते करें। तब हेना स्माइल करते हुए वहां से चली जाती है। उसके बाद हम जीन, हेना और यूनसाई को देखते हैं जहां यूनसाई उन दोनों से दिन के लिए पूछती है और कहती है नेक्स्ट वीक हम स्कूल ट्रिप में जा रहे हैं, उसमें जाने से पहले हमें एक दूसरे से क्लोज होना चाहिए। उसके बाद हेना यूल के पास जाती है और उसे हेल्प के लिए कहती है। उसके बाद हम यूल को देखते हैं जहां वो जीन से परमिशन मांग रहा होता है अपने फ्रेंड के डॉग को घर में लाने के लिए। रियल में वो हेना को लाने वाला था। पहले जीन मना करता है, वहीं जब यूल कहता है उसके डॉग ने आपकी हेल्प की थी, तब जीन मान जाता है। उसके बाद यूल बाहर आता है जहां हेना जो डॉग बन चुकी होती है वो यूना और टाइक के साथ होती है। वहीं यूना यूल को प्लान समझा देती है और वो हेना को उसे दे देती है। उसके बाद हम देखते हैं जहां यूल नहीं सोने का बहुत ट्राई करता है लेकिन वो सो जाता है। वहीं हेना पहले से ही सोई हुई होती है। उसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग हेना को देखते हैं वो यूल के कपड़े पहनकर जा रही होती है। तभी जीन उसे देख लेता है और उसे बुलाता है और वो हेना के पास जाता है।
और इसी के साथ ये एपिसोड एंड होता है। और आगे क्या होता है जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.